बोलो श्री Prannath प्यारे की जय। प्रथम लागू दो चरण को, धनिये न छुड़ायो खिन। लाख तली लालेडियां मेरे जीव कहे यही जीवन। इन पाँव तले पड़ी रहूं, धनी नजर खोलो बात न। पल न वालो निरखू नेत्रे, मेरे जीव कहे यही जीवन। मेरे जीव कहे यही जीवन। एता लिख्या बेवरा सब किताबों मीने, नुकसान नफा दो देखत तो भी छोड़े ना हठ अपने, तो भी छोड़े ना हठ अपने। इश्क bandgi अल्लाह की। बोलो श्री Prannath. आप धाम धनी श्री राज जी महाराज पूर्ण ब्रह्म सच्चिदानंद। इश्क bandgi अल्लाह की। इस दुनिया के अंदर bandgi के मार्गों में जो दो तरह के मार्ग बताए, एक इश्कमयी bandgi है और इश्कमयी bandgi का जो वर्णन इस वाणी के अंदर लिखा है कि इस दुनिया के अंदर सर्वश्रेष्ठ कोई bandgi है तो इश्कमयी है, और इश्कमयी bandgi के अलावा दुनिया में सारी बंदगियां उससे नीचे स्तर में आएगी। दुनिया के अंदर अनेक मार्ग हैं और अनेक मार्ग के अंदर ये जो bandgi करने के तरीके हैं सबके अलग-अलग हैं। पर जहां तक जिन्होंने इस हद से परे की बात कही है उन सभी ने एक ही बात का वर्णन किया कि इश्क की भक्ति यानी प्रेम की भक्ति के बराबर दुनिया में कोई भक्ति नहीं।
कबीर साहब बहुत अच्छी बात कहते हैं, कहते हैं सब दरवाजे खोजे कबीरे बैकुंठ शून्य लो। कि सारी दुनिया की संप्रदायों को खोजने के बाद भी कबीर साहब ने एंड में जाकर के कहा, आखिर जाए के प्रेम पुकारिया तब जाए अलग लखाया। कि एंड समय में जब उन्होंने देखा कि पूरी दुनिया के अंदर केवल ना केवल एक प्रेम ऐसी चीज है कि जिस प्रेम के माध्यम से ही परमात्मा को पा सकते हैं, बाकी दुनिया की तमाम भक्तियां हैं, इन भक्तियों के माध्यम से हो सकता है कि उसको जान सकते हैं, उसको समझ सकते हैं। योग विद्या का जो शास्त्र जिसको योग दर्शन बोलते हैं, उस योग दर्शन का भी एक ही सिद्धांत है, ईश्वर प्रणिधानानि, कि यदि कुछ है तो केवल समर्पण, और समर्पण तब होता है जब उस समर्पण से पहले कुछ व्याकुलता हो। प्रेम तो एक अंतिम घड़ी है, सर्वोच्च पद पर प्रेम को रखा है, इसलिए वाणी के अंदर इसको एक शब्द से संबोधित किया, सबनंग मोती तेरे तले ना ही कोई तुझ परे। कि ये प्रेम एक ऐसा है कि इसके बराबर दुनिया में कोई नहीं, पर प्रेम डायरेक्टली तो नहीं आ सकता, इसका एक माध्यम, एक जरिया है, और जरिए के माध्यम से ये हमें वहां तक लेकर जाता है। इसलिए वाणी में उसका जो जरिया बताया है, दुख से विरह उपजे विरह प्रेम इशक, इशक प्रेम जब आइया तब नेहचे मिलिया हक। एक जरिया है, एक माध्यम है, और उस सीढ़ियों से पार होते हुए ही व्यक्ति उस मंजिल तक पहुंच सकता है। बिना सीढ़ियों से डायरेक्टली यदि कोई प्रेम में पड़ना चाहता है तो ये संभव नहीं है। इसलिए सबसे पहले उनको दुख की एक अवधि बताई कि दुख आखिर क्यों सर्वश्रेष्ठ सबसे पहले कहा। दुख के बिना दुनिया कभी भी इस संसार को छोड़ने वाले लोग नहीं। जब इस दुनिया में दुख पड़ता है तभी लोग कहने लगते हैं कि दुनिया में कुछ नहीं, ये सब बेकार की दुनिया है। और तब व्यक्ति मुड़ के कहीं अंदर की ओर चलता है, जहां उन्होंने बाहर की ओर खोज करना शुरू किया, वही खोज से वो तंग आता है, परेशान हो जाता है। और परेशान होने के बाद जब उसको पता चलता है कि ये बाहर सुख नहीं है, सुख तो अंदर है, और अंदर की ओर जब मुड़ता है व्यक्ति, तब व्यक्ति शांत हो जाता है। और शांत वो दुख, जो दुख उनकी आंखें खोलता है, और यही दुख उनको विरह के रूप में बदलता हुआ दिखाई देता है। या तो विरह को आप ये समझ लो कि व्याकुलता की पराकाष्ठा, या फिर विरह को ऐसा समझो कि जिसके बिना रहा ना जाए ऐसी एक अवस्था।
व्याकुलता क्या चीज है कि जब व्यक्ति को सही में व्याकुलता है तो कोई चीज की देरी नहीं होती, पर तीव्र इच्छा होना और मध्यम इच्छा होना और अधम इच्छा होना, इन तीनों में बहुत अंतर है। एक तीव्र इच्छा से भक्ति करता है, एक मध्यम इच्छा से करता है और एक अधम इच्छा से करता है। अधम इच्छा वाला व्यक्ति ज्यादा नहीं सोचता, किसी ने तिलक लगाया तो वो सोचता है कि हम भी लगा लें। मध्यम इच्छा वाला सोचता है कि ना कुछ पूजा पाठ भी करनी चाहिए, पर तीव्र इच्छा वाला वो होता है जिसके दिल में एक ही तड़प है कि मैं जिसको मानता हूं या जानता हूं उसको मैं देख ना लूं तब तक मेरा कार्य अधूरा है। जिसके बिना वो रह ना सके, जिसके बिना उसका जीवन चल ना सके, ऐसी एक अवस्था आ जाए जिस अवस्था के अंदर उसको कुछ ना दिखाई दे। जैसे वाणी के अंदर वर्णन किया है, लगी वाली कछु और ना देखे, पिंड ब्रह्मांड वाको हेरी नाही। कि यदि उसको इस संसार के अंदर इतनी तीव्र इच्छा है, लगी वाली कछु और ना देखे, कि जिसने केवल अपने दिल के अंदर परमात्मा को देखने की जो इच्छा ठानी है उस इच्छा के बिना वो बिल्कुल रह नहीं सके। लगी वाली कछु और ना देखे, पिंड ब्रह्मांड वाको हेरी नाही, कि जिसकी दुनिया में, जिसकी नजरों में ब्रह्मांड और पिंड यानी शरीर दोनों की ही अहमियत ना हो, दोनों की अहमियत समाप्त हो जाए, ऐसे व्यक्ति को कहते हैं व्याकुलता की पराकाष्ठा, जो एक के बिना रह ना सके। दूसरे शब्दों में कहूं तो वाणी में दूसरे शब्द जगह कहा है, जिन देखा हक हैड़ा सो देखे तरफ नजर की ओर, कि जिसने परम धाम और परम धाम के अंदर विराजमान उस अक्षरातीत के दिल के आनंद को समझा हो, जिसने उस अक्षरातीत के प्रेम को समझा हो, वो व्यक्ति इस दुनिया की नासवान वस्तु और नासवान सुखों में कैसे देख सकता है। इसलिए कह रहे सो देखे तरफ नजर की ओर, वाको हक की सुरत बिना आग लगे सब ठोर, कि उसको परमात्मा के स्वरूप के बिना, परमात्मा की छवि के बिना सारी दुनिया का उसको सुख दे दो, सारी दुनिया का आनंद दे दो, सारी वस्तुएं दे दो, पर वो कह रहा है आग लगे सब ठोर, उसको उस परमात्मा के बिना कुछ पसंद नहीं है। यह है व्याकुलता। और जिस दिन व्यक्ति के अंदर व्याकुलता आ जाए ना, कभी-कभी एक बात मुझे समझ में आती है कि व्याकुलता यदि हम समझे तो समझे कैसे। हॉस्पिटल में पड़ा और आईसीयू के अंदर जो व्यक्ति मरीज पड़ा है, मान लो उस पेशेंट को यदि ऑक्सीजन दिया जा रहा हो और ऑक्सीजन देते देते उसका ऑक्सीजन केवल दो मिनट के लिए निकाल के देखिए, तब पता चलेगा कि व्याकुलता किसे कहते। उस ऑक्सीजन के बिना तड़प उठेगा, वो रह नहीं सकता। और जो उसके अंदर तड़प है, जो चाहत है, वही विरह की अंतिम पराकाष्ठा है।
दूसरे शब्द में कहूं तो वाणी के अंदर इसको वर्णन किया है, विरहा गतरे जाने सोई जो मिलके बिछुड़ी होए मेरे दुल्हा, जो मिन जल थे बिछुरी। अगले शब्द में एक एग्जाम्पल उदाहरण दिया कि जैसे एक मछली पानी के बिना रह नहीं सकती, पानी ही उसका जीवन है और उस जीवन से उसको अलग कर दिया जाए तो मृत समान हो जाती है। इसी प्रकार जो परमधाम की ब्रह्म अंगना है वो इस दुनिया के अंदर आई और उस परमधाम की अंगनाओं को, ब्रह्म सृष्टि को इस दुनिया में आने के बाद जब प्रेम के बारे में पता चला तो वो परमात्मा के बिना कैसे रह सकती है। इसलिए दुख और दुख के बाद उसको पाने की पराकाष्ठा, व्याकुलता, और यही व्याकुलता मानव के अंदर एक और लक्षण उत्पन्न करती जिसका नाम है समर्पण। ये समर्पण प्रेम से पहले और विरह के बीच की एक अवस्था है जिसके अंदर व्याकुलता है वो कुर्बान हो सकता है, और जो कुर्बान हो सकता है वही पा सकता है। इसलिए व्याकुलता और समर्पण ये प्रेम से पहले आने वाले वो लक्षण हैं। ये वो सीढ़ियां हैं जिस सीढ़ियों के माध्यम से व्यक्ति प्रेम की सीढ़ी तक पहुंचता है, और प्रेम की सीढ़ी ही अंतिम सीढ़ी है जो परमात्मा तक ले जाती है। इसलिए योग दर्शन का जो सिद्धांत है वो कहता है ईश्वर प्रणिधानानि के हे मानव, जब तक तू अपने आप को समर्पण ना कर दे तब तक तुझे कुछ प्राप्त होने वाला नहीं। और वो बहुत सारे उदाहरण देते हैं कि यदि चना अपने अहंकार में धरती से मिलेगा नहीं तो वो किसी छोड़ का रूप कैसे ले सकता है, क्योंकि उसको मिटाना पड़ेगा। और जिस दिन उसने मिटा दिया उस दिन वो कुछ प्राप्त कर लेगा। इसलिए इस व्याकुलता की घड़ी को आगे बढ़ाने के बाद ये समर्पण की घड़ी, और समर्पण की घड़ी अंतिम घड़ी के बाद हमें प्रेम की सीढ़ी प्राप्त होती है। प्रेम की सीढ़ी का यहां वर्णन करें, फर्ज bandgi, इश्क bandgi अल्लाह की, कि ये प्रेम की भक्ति क्या करती है। तो बोले ये प्रेम की भक्ति ही परमात्मा तक ले जा सकती है, वरना शास्त्रों के अंदर जिसका वर्णन किया, पंत होवे कोट कलब, कि दुनिया के सिद्धांत में तो आप लगोगे तो करोड़ों वर्षों लग जाएंगे, पर आप वहां तक पहुंच नहीं पाओगे। इसलिए कह दिया पंत होवे कोट कलब प्रेम पहुंचावे मीने पलक, कि एक प्रेम ही ऐसा है जो आपको वहां तक ले जाए।
और ये प्रेम की अवस्था हर किसी संप्रदाय में ज़्यादा नहीं समझाई जाती, पर वाणी के सिद्धांत के अनुसार ये आत्मामयी मार्ग है। और आत्मामयी मार्ग के अंदर ये विशेष रूप से इसीलिए राज्य ने जिक्र किया, आत्मा और परमात्मा ये दोनों ही प्रेम के स्वरूप माने जाते हैं। और इसलिए परमात्मा को आपने कभी भी और शास्त्रों में या शब्दों में सुना हो, जैसे बाइबल में जिसको कहा हो love is God, God is love, कि परमात्मा प्रेम नो स्वरूप है। तो जो प्रेम का स्वरूप है उसको उसी से ही पाया जा सकता है। और इसलिए प्रेम का वर्णन बारंबार किया जाता है। और इसीलिए इसमें कह रहे इश्क बंदगी अल्लाह की होत है हजूर, क्या करती वो? समक्ष ले जाती, पास में ले जाती है। अब दूसरी बंदगी का जो जिक्र आ रहा है, क्या करें? फर्ज बंदगी जाहिरी, भक्ति का दूसरा मार्ग। और फर्ज बंदगी जाहिरी, फर्ज बंदगी के अंदर यदि मैं कहूं तो गीता के एक श्लोक के अंदर लिखा है, चतुर्विधा भजन्ते माम जनो सुकृतिनः अर्जुन, आर्तो जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी भरत ऋषभ। कि दुनिया के अंदर हे अर्जुन, मैं मुझे मानने वाले बहुत लोग हैं, पर ये सारे के सारे मेरे भक्त हो जाए ऐसा कभी संभव नहीं है। मानने वाले बहुत हैं पर चाहने वाले सब नहीं है। इसलिए उन्होंने कैटेगरी बताई। कितने लोग बताए? चार टाइप के, चार प्रकार के लोगों को बताया। आर्तो जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी भरत ऋषभ, कि सबसे पहले बोले मेरे मंदिर की घंटी, मेरे नाम का सुमरन कौन करता है? तो बोले जिसके जीवन में आर्त हो, जिसके जीवन में दुख हो, वो मेरे मंदिर की घंटी सबसे पहले बजाता हो। दुनिया में आप कहीं भी चले जाइए, जितने दुखी लोगों की लाइनें लगती हो ना, इतनी सुखी लाइनों की लाइनें आपको दिखने नहीं मिलेगी। इसलिए कह रहे हैं आर्त, आर्त यानी दुखी। और बोले ये दुखी अवस्था के जितने लोग हैं, ये मेरी घंटी मेरे मंदिर तक आते हैं और यही मेरी भक्ति तो अवश्य करते हैं, पर ये अपने लिए करते, मेरे लिए नहीं करते। जिसको पुराण संहिता की भाषा में कहूं आकाराम उपास्यत, कि वो शरीर के लिए अपनी अपने सुख के लिए भक्ति करता है। इसलिए आर्तो जिज्ञासु, जिज्ञासु यानी जानने का इच्छुक, जानना चाहता पर मानना चाहता, सुनना चाहता है, बैठना चाहता है पर अपनाना चाहता नहीं। ये कैटेगरीज बता रहे हैं, गीता के शब्द के बात है। आर्त पहले नंबर का, आर्तो जिज्ञासु दूसरे नंबर का जो जिज्ञासु व्यक्ति है, चाहता, जानने चाहता है लेकिन मानना चाहता, उसमें तर्क लगाता है, और तर्क लगाने के बाद परमात्मा को भी कई बार वो मना कर देता है। इसलिए ये जिज्ञासु टाइप के मानवी हैं, पर ये मानेगा नहीं, केवल जानेगा। तो बोले ऐसे दो नंबर के ये व्यक्ति हैं। और तीसरे नंबर का व्यक्ति का वर्णन करे, आर्तो जिज्ञासु अर्थार्थी, तीसरे नंबर का मेरे मंदिर तक कौन आता है? तो बोले अर्थ की कामना करने वाला। अर्थ यानी पैसे की कामना करने वाला, जिसको पैसे जीवन में बहुत चाहिए, ऐसा व्यक्ति मेरे पास आता है। ऐसे व्यक्तियों की लाइन ज्यादा आती है, ऐसे व्यक्तियों के समूह मेरे पास ज्यादा आते हैं। एक बार की बात बताऊं, एक बार यूपी में एक माता मंदिर में बैठी बैठी भजन गा रही थी, कह रही, कह रही थी, माँ मेरी मुरादे पूरी कर दे, हलवा बांटूंगी, हलवा बांटूंगी। हलवा यानी गुजराती भाषा में सीरो। क्या कह रही? माँ मेरी मुरादे पूरी कर दे, हलवा बांटूंगी, हलवा बांटूंगी। मंदिर के पुजारी को लगा कि शायद कुछ विशेष बात होगी, ऐसे तो कोई वादा कर नहीं सकता। नहीं रहा गया पुजारी से, सो पुजारी ने जाकर के उस माता से पूछा कि माँ आप, ए माँ जी आपकी क्या इच्छा है, ऐसी कौन सी बात है जिसके कारण से आप देवी से वादा कर रही हो? उस माता जी ने तकरीबन 32 लाख का लिस्ट पुजारी के हाथ में पकड़ा दिया। जिस दिन बोले ये लिस्ट पूर्ण हो जाएगी ना, उस दिन हलवा बांटूंगी। आप सोच सकते हो, फर्ज bandgi क्या है इसका नाम? bandgi है, पर कैसी है? फर्ज वाली। करना चाहता है व्यक्ति, आना चाहता है। भक्त है, तिलक लगाया हुआ, चंदन लगाया हुआ, कंठी पहनी हुई, पर उसके जीवन में कुछ नहीं है, बस फर्ज bandgi. और ये फर्ज bandgi का अगला शब्द मैं कहूं तो ये फर्ज bandgi कई बार व्यक्ति को उल्टी दिशा पर चढ़ा देती है। और फर्ज bandgi का वर्णन कर रहे हैं अगले शब्द में, क्या करें? फर्ज bandgi जाहिरी सो लिखी हक से दूर। सीधी वाणी करी, क्या करे वो? फर्ज bandgi जाहिरी क्या करेगी? सो लिखी हक से दूर, कि वो परमात्मा तक आपको जाने नहीं देगा, वो परमात्मा के पास जाने से आपको रोक देगी। इसलिए फर्ज bandgi और फर्ज bandgi के बाद चौथे नंबर का जब जिक्र किया तो बोले ज्ञानी भरत ऋषभ, ज्ञानी भी हो और ज्ञानी के साथ साथ अनन्य prem लक्षणा वाला हो, अनन्य भाव से पूजने वाला हो, जिसके हृदय स्थल में केवल एक ही चीज हो, जहां दो नाम की चीज नहीं हो, केवल एक वस्तु बच जाती हो, तू ही तू है, बाकी कुछ ना बचता हो, उसको क्या बोलते हैं? अनन्य, अनन्य भाव से भजना। कबीर साहब के शब्दों में कहूं, प्रेम गलियति सांकड़ी या में दो ना समाये। ये प्रेम का मार्ग जिसमें अपने आप को मिटा देना और अपने आप को मिटाने के बाद जब हम परमात्मा के मार्ग पर चले तो अपने आप को मिटा करके केवल परमात्मा में ही हम बच जाए, यानी परमात्मा को समर्पित कर दे। ये जानी भरत ऋषभ कह रहे कि ये चौथे नंबर का, ये चौथे नंबर का भक्त मुझे प्रिय है। क्यों प्रिय है? क्योंकि इसके अंदर प्रेम है। और वही फर्ज bandgi के दोनों पलड़ू को समझा देते हैं कि फर्ज bandgi की महत्ता क्या है और प्रेममयी भक्ति की महत्ता क्या है। हकीकत bandgi का सीधा साधा अपनी हिंदी भाषा में अर्थ करेंगे तो भक्ति होता है, और भक्ति का यदि संस्कृत के अनुसार अर्थ करते हैं तो भंज धातु से ये भक्ति शब्द सिद्ध होता है। और भंज का तात्पर्य होता है कि मिटा देना। किसके ऊपर मिटा देना? अपने आप को उस परमात्मा के लिए मिटा देना, उसका नाम ही भक्ति। पर व्यक्ति जिस दिन इस मार्ग पर चले तो जब व्यक्ति अपनी इन अवस्था से अलग हो जाता है, ना उसके पास इश्कमयी bandgi है और फर्जमयी bandgi पर चल रहा है। इसलिए वाणी हर मानव को फर्ज bandgi से हटाना चाहती, फर्ज bandgi से अलग रखना चाहती, ताकि मानव और हर सुंदर साथ इस राह पर चल सके। भक्ति के मार्ग पर चलने वाले दुनिया के अनेक लोग और इन भक्ति के बातूनी और जाहिरी दोनों भक्ति को वर्णन किया कि बातूनी भक्ति यानी इश्कमयी भक्ति और इश्कमयी ये राह मानव को परमात्मा की ओर ले चले। इसलिए अवसर मिला हमें। जरूरी नहीं कि आप उपवास रख करके ही भक्ति कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि आप हर समय दंडवत प्रणाम करके या दंडवत परिक्रमा करके ही करो। ये दुनिया के सारे मार्गों से एक हटा करके प्रेम के मार्ग को बताया। सूफी संत के शब्दों में कहूं तो एक बार फर्ज bandgi में औरंगजेब बादशाह कुछ नमाज पढ़ रहे थे। उनको एक बात पता चली कि सूफी संत कभी नमाज नहीं पढ़ते। जब सूफी संत कभी नमाज नहीं पढ़ते तो औरंगजेब बादशाह को ये अच्छा नहीं लगा, क्योंकि वो शरीयती थे और शरीयती बादशाह को ये पसंद नहीं आया, इसलिए उन्होंने कहा कि जितने लोग नमाज नहीं पढ़ते उसको कैद कर लो।
और उनको फांसी पर चढ़ा दो। ये फरमान जाहिर हुआ और जाहिर होने के बाद जितने सूफी संत थे उन सारे सूफियों को पकड़ करके बंद कर लिया गया। और सूफियों को बंद करने के बाद एक दिन फांसी पर चढ़ाने का समय आया। उस दिन बादशाह के मन की बात को एक सूफी संत पढ़ लेता है। जिस समय औरंगजेब नमाज पढ़ रहा होता है, उस नमाज पढ़ते औरंगजेब बादशाह के हृदय के बात को वो समझ जाता है कि आज बादशाह मन से नमाज नहीं पढ़ रहे, उनकी नमाज कहीं युद्ध या किसी राज्य को हराने में लगी हुई है। और इस इच्छा को, इस मन की अवस्था को जानने के बाद जब वो सूफी संत को फांसी पर चढ़ाने का समय आया, फांसी पर चढ़ते चढ़ते सूफी संत से औरंगजेब कहता है कि आपकी कोई अंतिम इच्छा? अंतिम इच्छा के अंदर सूफी संत कहता है कि मैं केवल एक बात पूछना चाहता हूं। पूछिए, बोले क्या पूछना चाहते हो? आप सुबह जब नमाज पढ़ रहे थे तो आपकी मन की अवस्था क्या थी? औरंगजेब को उसकी मन की अवस्था बतानी पड़ती है, वो उसको कहना पड़ता है कि मैं किसी और राज्य को अपने अंदर करने के लिए युद्ध की रणनीति को सोच रहा था। सूफी संत के शब्द सुनिए, वो बहुत अच्छी बात कहता है। कहते हैं ना रख रोजा ना मर भूखा। क्या कह रहे? ना रख रोजा ना मर भूखा, तस्वीर तोड़ किताब फेंक, इश्क का झाड़ू लगाकर अपने दिल को सफा। यह है इश्कमयी भक्ति कि जरूरी नहीं कि उठ बैठक की जाए, पर कह रही कि इस प्रेम की भक्ति के अंदर सूफी संत अपने इन एक ही दोहे से पूरी बात समझा देता है कि मेरी भक्ति भले उठ बैठक वाली नहीं है, मेरी भक्ति जरूरी नहीं है कि जाप वाली है, मेरी भक्ति भले जकात और जियारत वाली नहीं है, पर मेरी भक्ति में इश्क है, मेरी भक्ति में प्रेम है और ये प्रेम ही मुझे खुदा से मिला सकता है। इसलिए इस बात को कह, कह दिया कि इस bandgi अल्लाह की, कि ये प्रेम की bandgi ही हमें अपनी मंजिल तक ले जाएगी। ये प्रेम की भक्ति छूट जाएगी और जाहिरी भक्तियां मिलेगी तो निश्चित मानव भटक जाएगा। इसलिए प्रेम का जिक्र वाणी में विशेष, और आपने सुबह से जितनी भी चर्चाएं सुनी उन सभी में प्रेम का जिक्र ज्यादातर आता है, क्योंकि जब घूम फिर करके हमें जाना ही प्रेम के स्वरूप के पास है तो इसका वर्णन क्यों ना हो। इसलिए इन जाहिरी और आंतरिक दोनों ही, इश्कमय और फर्जमय, इन दोनों भक्तियों से हमें अवगत कराना ये वाणी का संबोधन है, वाणी का आह्वान है कि हम दोनों बातों को समझे और दोनों को समझने के बाद हमें कौन सी भक्ति लेनी है, कौन सा मार्ग अपनाना है, जाहिरी में चलना है, फर्ज में चलना है या इश्क में ही चलना है। और इश्क में चलने वालों के पास कोई अवस्था नहीं होती, वो केवल अनन्य एक अवस्था होती है, अनन्य प्रेम लक्षणा वाली अवस्था होती है, जिसमें केवल तू ही तू रह जाता, बाकी कुछ रहता नहीं है। और जब ये प्रेममय भक्ति का सिद्धांत आपको वाणी के माध्यम से बताऊं तो वाणी तो इतना कहती है, न्यारा निमकना हो भी करना पड़े ना याद, मास आशिक को मासुक का इनविद लाग्या स्वाद। कि जिसके बिना रह नहीं, रहा नहीं जा सकता, जिसके बिना चल नहीं सकता, जिसके बिना हम जीवन जी नहीं सकते, ये एक अवस्था है प्रेममय और इश्कमय भक्ति। रोम रोम बिच रमी रहा पीयू आशिक के अंग, कि जिस दिन अपने हृदय के अंदर या अपने हर रोम के अंदर उस परमात्मा का स्मरण हो जाए तो समझ लीजिए कि इश्कमयी भक्ति है। पर जिस दिन हमारे मन मस्तिष्क में नहीं आता हो, और मैं तो इतना जानता हूं कि व्यक्ति कई बार मेहमानी भक्ति करता है, वर्ष में एक बार कई मौसम बना तो आरती उतार लेता है और सेवा पूजा कर लेता, बाकी उसका भी अता पता नहीं। कई बार तो लोगों को इतना पूछ लो किसकी भक्ति करते हो तो इतना जानते कि हम राज्य की करते हैं, पर राज्य किसे कहते हैं उसका भी अता पता नहीं होगा। इसलिए मेहमानी भक्ति यानी वर्ष में या वर्ष में दो बार या एक बार साधु संत आए या वार्षिक कार्यक्रम आया तो आ गए, वरना गया राम और आया राम। इसलिए जीवन के अंदर ये प्रेममय भक्ति का सिद्धांत और इश्कमय bandgi का वर्णन राज्य महाराज ने इस प्रसंग के अंदर वर्णित किया। मेरा समय पूर्ण होता है, इसलिए मैं अपने समय के अनुसार इस मंच को भी यहाँ पूर्ण करूँगा। और राज्य के इन शब्दों से ये खुलासा ग्रंथ की एक ही चौपाई है जिसका इतना ही वर्णन है, स्पष्ट रूप से कह दिया, इश्क bandgi अल्लाह की होती है हजूर, फर्ज bandgi जाहिरी सो लिखी हक से दूर। यही एक ही चौपाई हमें दोनों मार्गों को समझा करके प्रेममय मार्ग पर चलाना चाहती है, यही ये चौपाई कहना चाहती है। और इस चौपाई के अनुसार अपना जीवन prem और आनंदमय हो, इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा। बोलो श्री Prannath.